नमस्कार दोस्तों, करियर प्लेटफॉर्म आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विनोद और आज हम आप लोगों के लिए आए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस आपके Boards एग्जाम में पूछे जाएंगे। जो भी स्टूडेंट इस बार एग्जाम देना चाहते हैं या jee लेवल का कोई भी एग्जाम देंगे, ये जनरली क्वेश्चंस हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इस पे ना सबसे पहले इसका जो मॉड दिया हुआ है ना, इस मॉड को ओपन करना सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट है यहाँ। और दूसरे साथ साथ क्योंकि इस पे ना दो फंक्शन का मिक्स है, एक तो आपका एल्जेब्रिक फंक्शन है, ठीक है, एल्जेब्रिक फंक्शन भी है, ठीक है, और दूसरा ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन भी है। तो दोनों फंक्शन के साथ ये क्या है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके सीबीएसई के जो भी स्टूडेंट हैं जो Boards का एग्जाम देंगे या स्टेट लेवल का जो भी एग्जाम देंगे, वो भी उसके लिए भी स्टेट बोर्ड होगा, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, jee एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को पूरी तरह से आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को चलते हैं आप सॉल्व करके आपको दिखाते हैं किस तरह से क्वेश्चंस को बनाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इसका एक एक कॉन्सेप्ट लास्ट तक हमारे साथ जुड़े रहिए, क्लियर होगा आपका, ठीक है। आप इसके लिए टेंशन नहीं लीजिए कि मुझे बहुत टफ लग रहा है, मैं एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करूंगा। सबसे पहले आपको ना साइन एक्स के ग्राफ आप खींच लीजिए। यहाँ पे मैं साइड में आपका एक sine x y equal to जो है ना साइन एक्स का ग्राफ ओपन करके मैं यहाँ दिखाता हूं पहले किस तरह से ग्राफ होगा। देखिए आपको पता है तो साइन एक्स की ग्राफ जो है ना इस तरह से होती है, y equal to sine x की ग्राफ। ये क्या होता है, वाई एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है जिसको आप थीटा बोलते हैं, है ना, ये वाई है। और ये साइन की वैल्यू ना मैक्सिमम वन होगी और मिनिमम जो है आपका क्या होगा, माइनस वन होगा। जो ग्राफ देख रहे हैं आप, ठीक है, ये क्या है, ये जो पॉइंट है ना ये पाई बाई टू है, ये जीरो है, ये क्या है, पाई की वैल्यू है, ये क्या है, थ्री पाई बाय टू है, ये आपका टू पाई है। समझ रहे बातों को? ये साइन की ग्राफ है। ये आपका देखिए, हम ज्यादातर क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, हम ज्यादातर क्वेश्चन करते हैं सॉल्व ग्राफिकली। जो भी आईआईटी के स्टूडेंट एग्जाम देने वाले हैं, जो भी Boards के एग्जाम देने वाले हैं, वो सारे स्टूडेंट एक चीज ध्यान रख लीजिए कि ग्राफिकली क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व करते हैं तो आप समझिए कॉन्सेप्ट क्लियर है, इसके आंसर चुटकी में आता है, ठीक है। तो देखिए यहां पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको हमने क्या बताया था कि कहीं कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के अंदर जो आप ये देख रहे हैं, ये इसके अंदर मॉड के अंदर, इससे आप टर्निंग पॉइंट निकालिए। तो आपका टर्निंग पॉइंट यानी कहां कहां ग्राफ टर्न कर रहा है, तो मैं क्या करता हूं, टर्निंग पॉइंट निकालता हूं। तो टर्निंग पॉइंट पॉइंट्स निकालने के लिए एक्स साइन, ठीक है, पाई एक्स इक्वल टू हम जीरो करेंगे। तो दो केस हो सकता है, या तो x इक्वल टू जीरो होगा और या नहीं तो साइन जो है पाई एक्स इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। देखिए दो टर्म है ना, x sine pi x equal to zero है, तो या तो x इक्वल टू जीरो होगा तो पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, अगर x जीरो नहीं होता है तो sine pi x equal to zero होगा, यही दो केस हो सकता है। अब हम क्या करेंगे, अगर x इक्वल टू जीरो है, ठीक है, तो इसको तो एज यूजुअल रखेंगे, लेकिन sine pi x equal to अगर आपने जीरो किया तो साइन की वैल्यू जीरो कहां कहां होता है, एक तो जीरो पे होगा, एक पाई पे होगा और एक जो है आपका टू पाई पे हो, टू पाई पे होगा, देख रहे हैं यहां पे, ठीक है। लेकिन आपको यह भी ध्यान रखना है कि थ्री बाई टू की जो वैल्यू होती है ना, वो थ्री बाई टू की वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, यानी आपको माइनस वन से थ्री बाई टू यानी डेढ़ तक ही लेना है। तो अगर हम यहां पे, यहां पर देख लीजिए, यहां पे अगर हम sine pi x equal to, ठीक है, साइन जीरो भी लिख सकते हैं, या साइन आप क्या लिख सकते हैं, साइन जो है जीरो लिख सकते हैं, साइन पाई लिख सकते हैं और साइन टू पाई लिख सकते हैं। यानी इस वैल्यू पे, इस पे, इस सब पे क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि pi x equal to zero, pi और टू पाई, ये आ रहा है वैल्यू। तो एक्स इक्वल टू क्या होगा, जीरो, वन और टू बाय पाई, यही आ रहा है ना। देखिए ना, यहां से पाई पाई हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स इक्वल टू क्या होगा, वन आ जाएगा, ठीक है। नहीं सॉरी, यहां पे एक्स इक्वल टू क्या होगा, जीरो बाय पाई, ठीक है, और दूसरा क्या होगा, पाई बाय पाई, और तीसरा होगा टू पाई बाय पाई, यही तो होगा इस तरह से। तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, जीरो, वन और टू। ये वैल्यू हम नहीं ले सकते हैं। टू किस लिए नहीं ले सकते हैं, टू इसलिए नहीं ले सकते कि मैक्सिमम जो limit का जो वैल्यू है ना वो थ्री बाई टू है, नहीं वन पॉइंट फाइव है। तो एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकता है, एक तो जीरो हो गया, एक वन हो गया, ठीक है, और आपका जो है यानी इन बिटवीन की बात करें तो, तो आपका जो क्रिटिकल पॉइंट है ना x इक्वल टू जीरो और x इक्वल टू वन, ये दो पॉइंट हो रहे हैं जो टर्निंग पॉइंट है। कहां से, अगर हम बात करें एक नंबर लाइन की ड्रॉ करें तो एक तो देखिए माइनस वन, जीरो, वन और थ्री बाई टू, यही आपकी ट-, तो टर्निंग पॉइंट यहां पे है और यहां पे है। इन बिटवीन अगर बात करें तो टू हमें नहीं लेना है क्योंकि टू इससे बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका जो है टर्निंग पॉइंट आपने क्या क्या निकाल लिया, यहां से आ गया एक्स इक्वल टू क्या क्या, जीरो हो गया और वन हो गया। तो अब हम सिंपली जो है इसको ब्रेक करेंगे हम एक एक करके, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप काम करना सीखिए। तो देखिए कैसे करते हैं हम ब्रेक।
देखिए जो स्टूडेंट अगर जल्दी जल्दी नहीं लिख पाते हैं तो प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे तो काम आपका बन जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको आई, आई कंसीडर कर लेते हैं, लेट आई इक्वल टू ये समथिंग जो मान लिए हैं, तो इसकी वैल्यू कैसे लिखा लेंगे, तो पहले माइनस वन से जीरो, माइनस वन से जीरो, क्योंकि टर्निंग पॉइंट जीरो पे है, माइनस वन से zero mod x sine pi x d x plus zero से क्या होगा, जीरो से हमारा one x sine pi x d x, फिर क्या होगा, वन से, वन से कहां जाएंगे, वन से हमें थ्री बाई टू, ठीक है, एक्स साइन पाई एक्स, यही तो डी एक्स है। यहां तक कोई दिक्कत? अब आपको देखना यह है कि माइनस वन से जीरो के बीच में इसकी वैल्यू क्या आएगी। सबसे पहला काम यही है, माइनस वन से जीरो के बीच में इसकी वैल्यू क्या आएगी, ये आपको सबसे पहला आपको देखना है। तो आप बताइए माइनस वन से जीरो के बीच में अगर हमने सपोज करें एक्स की वैल्यू हम पुट कर देते हैं, देखिए तो अगर हम बात करें माइनस वन से, ठीक है, जीरो के बीच में, ठीक है, तो माइनस वन से जीरो के बीच में हम क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू ना, एक्स की वैल्यू रख देते हैं, इसके बीच में माइनस वन बाई टू ले लीजिए ना, माइनस वन बाई टू तो इसी के बीच में है, इसमें रख दीजिए तो, तो क्या होगा बताइए, माइनस वन बाई टू अगर रख देते हैं तो ये तो माइनस वन बाई टू हो गया एक्स की वैल्यू, और साइन क्या होगा, साइन क्या होगा बताइए, minus one by two into x, नहीं नहीं एक्स नहीं होगा, पाई, ठीक है, यही तो होगा। तो क्या हो रहा है, माइनस वन बाई टू अगर हमने रखा तो साइन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा, तो ये माइनस माइनस क्या कर देगा, प्लस, यानी हमारा पॉजिटिव आ रहा है। तो इसके बीच में हमारा क्या हो रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, तो माइनस वन से जीरो, तो ये मॉड से बाहर हो जाएगा, ठीक है, ये और डीएक्स हो गया। कैसे किया, x equal to minus one by two रख दिया इनके बीच का, इसके बीच में एक तो वैल्यू ले लिया माइनस वन बाई टू, तो देख रहे हैं ना ये माइनस और साइन माइनस थीटा क्या होता है, आपको पता है ना, साइन अगर माइनस थीटा हो तो इसको माइनस साइन थीटा लिखते हैं, तो ये तो माइनस ही तो है, तो ये बाहर आ जाएगा, तो बाहर आ जाएगा तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी इसकी पूरी वैल्यू पॉजिटिव आ रहा है। अब हम क्या करते हैं, अब इसको ब्रेक करते हैं, इसका ब्रेक कैसे करेंगे, अब देखिए यहां पे हमें क्या करना है, इसके बीच में कोई वैल्यू ले लीजिए वन बाई टू, ठीक है, तो जब वन बाई टू रखेंगे तो ये वाला क्या होगा, वन बाई टू और साइन पाई बाई टू हो जाएगा, ये भी पॉजिटिव दे देगा, तो ये भी हमारा पॉजिटिव आ जाएगा। तो जीरो से वन बाई टू, वन के बीच में एक्स साइन जो है पाई एक्स हो गया और डी एक्स हो गया, ये भी हमारा पॉजिटिव है। अब हम क्या करते हैं, वन से लेकर के थ्री बाई टू के बीच का निकालते हैं। इसके बीच का कोई वैल्यू ले लीजिए, मान लिया जाए हमने ले लिया 1.2, इसके बीच का ले लिया वैल्यू, इसमें रख कर देखिए। तो हम क्या करेंगे, x साइन पाई एक्स है ना, तो क्या करेंगे 1.2, तो इस 1.2 इंटू साइन 1.2 ले लिया हमने, तो 1.2 पाई हो गया, पॉइंट को हटा दीजिए, नीचे 10, तो 1.2 इंटू, अब देखिए यहाँ पे साइन कितना हो गया, पाई से टू फाइव जा, इसको हैगा टू सिक्स जा, तो सिक्स पाई बाई क्या हो गया, फाइव हो गया। अब sine six pi by five को क्या लिख सकते हैं हम, यहां लिखता हूं मैं, देखिए तो sine pi plus pi by क्या होगा, फाइव होगा, सिक्स पाई बाई फाइव को। आप बताइए साइन जो है pi plus pi by five यानी साइन पाई प्लस थीटा, आपको पता होना चाहिए ना, साइन पाई प्लस थीटा क्या देता है, यहां पे लिख लीजिए sine sine pi plus theta क्या देता है, माइनस साइन थीटा, है ना। तो ये भी क्या होगा, minus sine five pi by four. तो देखिए ये निगेटिव दे दिया, तो आपका क्या हो गया, माइनस हो जाएगा 1.2 साइन पाई पाई बाई फोर। ये तो पॉजिटिव आता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो निगेटिव तो दे दिया ना माइनस, तो इसीलिए अगला जो ये ये आएगा ये निगेटिव में आएगा। तो अब मैं इसको लिख लीजिए, तो ये जो आपका इसको जो ब्रेक करेंगे तो वन से थ्री बाई टू, ठीक है, एक्स साइन पाई एक्स होगा डी एक्स। अब ये जो है आपका बस अब क्या रहा यहाँ पे, सिर्फ integration करना, ठीक है। अब integration कैसे करेंगे इसका एक एक करके आपको मैं सिखा रहा हूं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे integration कैसे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को यहाँ पे लिख देता हूं, पहले सबसे पहले यहां लिखता हूं, यहाँ पे जो है माइनस वन से, सॉरी यहाँ पे जीरो तक था, ठीक है, तो इसको लिख लीजिएगा माइनस वन से zero x sine pi x d x plus, ठीक है, जीरो से वन, ठीक है, एक्स साइन पाई एक्स, ठीक है, डी एक्स माइनस वन से three by two x sine pi x d x, ठीक है। अब देखिए एक ही फंक्शन है x sine x d x और यहां भी वही फंक्शन है, तो हम इसको माइनस वन से जीरो और जीरो से वन को एकदम शॉर्ट कर सकते हैं। ये जीरो जीरो हटा दीजिए अपने मन से, ये क्या होगा, माइनस वन से वन, क्या होगा, माइनस वन से वन लिख सकता हूं, क्योंकि फंक्शन तो यहां भी वही चीज है जो कि यहां पे है, तो ये ब्रेक क्यों करें हम, क्योंकि बार बार integration करना पड़ेगा। तो इसको माइनस वन से वन लिख दीजिए, माइनस वन से वन, और x क्या लिखेंगे, sine pi x d x, और इधर लिख लीजिए वन से थ्री बाई टू, इसका मतलब x sine pi x d x, यहां पर लिख सकते हैं ये। अब हमें क्या करना है, इसको सिंपली सॉल्व करना है। अब आपको कौन सी फार्मूला लगाना है, आपको आइलेट्स फार्मूला बताए थे आपको, integration by parts, ठीक है। तो आइलेट्स फार्मूला लगाइए आप। तो आइलेट्स फार्मूला में क्या होता है, इसको यहाँ पे जो है पहले तो मैं आपको एक काम कर लेता हूँ, यहाँ पे ना मैं एक लिख लेता हूँ I equal to I one equal to, हम पहले integration कर लेते हैं एक्स साइन पाई एक्स का, ठीक है। इसको integration कर लेते हैं, फिर इसमें हम रख देंगे वैल्यू। तो इसको integration कैसे करेंगे, तो इसको मानिए फर्स्ट, इसको मानिए सेकेंड। क्यों, आपको बताए थे ना कौन सी फार्मूला, आइलेट्स फार्मूला। आइलेट, आइलेट क्यों यूज करते हैं, पहले ट्रिगोनोमेट्री एल्जेब्रिक है तो पहले एल्जेब्रिक को u मानेंगे, इसको और उसके बाद t को v मानेंगे। तो इसको कैसे integration करेंगे, तो देखिए x को छोड़ दीजिए, इसका integration तो क्या होगा, sin x का integration क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, तो cos pi x by pi, लेकिन यहां माइनस के साथ होगा, यही होता है ना, साइन का integration क्या होता है, minus cos x, minus minus होगा, फिर x का क्या होगा, dx बाई dx, है ना, फिर क्या होगा इसका integration, तो इसको शॉर्ट में लिखिए ना, dx बाई dx क्या होगा वन, और sin x का क्या होगा माइनस कॉस एक्स, है ना, पाई एक्स बाय पाई, लेकिन यहां पर माइनस में, फिर इसका integration dx लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां देखिए ये माइनस तो ऐसे ही रह जाएगा, minus x cos pi x by pi. देखिए x का जो कोफिशिएंट होता है ना उससे डिवाइड होता है, ध्यान रखिएगा। अब यहां देखिए माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, है ना। अब कॉस का integration क्या होता है, साइन होता है, तो मैं लिखूंगा साइन पाई एक्स अब बाय पाई स्क्वायर, ये लिख सकते हैं ना। क्यों लिखेंगे पाई स्क्वायर, क्योंकि कॉस का जब फिर integration करेंगे तो साइन होगा, तो साइन में तो आएगा लेकिन x का कोएफिशिएंट पाई है, फिर नीचे डिनोमिनेटर में आ जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो आपका इसका मतलब ये हुआ कि ये आपका आ गया, यहाँ पे इसको लिख सकते हैं sine pi x by pi square, अब माइनस, ठीक है, माइनस यहां पे लिख सकते हैं minus x cos pi x by pi, ये आपका इसके यहां पे इसका integration हुआ। अब ये चीजें ना हम इसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे, किसमें, इसके जगह पे। तो यहां पे मैं आपका सब्स्टिट्यूट करके दिखाता हूं। तो अब जो है यहां पे आप इसको सब्स्टिट्यूट कीजिए, ठीक है, इसके जगह पे माइनस वन से वन है ना, तो मैं यहां रख देता हूं Sine pi x by pi square minus x cos pi x by pi, इसको लिखूंगा कहाँ, माइनस वन से वन, अब माइनस यहां लिख दीजिए, ठीक है, सेम चीज है as it is, sine pi x by pi square minus cos pi x, यहाँ पे एक्स के साथ, ठीक है, एक्स कॉस, यहाँ पर थोड़ा क्लियर कर देता हूँ, एक्स कॉस पाई एक्स है ना, डिवाइडेड बाय पाई, और इसका limit जो होगा ये होगा आपका वन से थ्री बाय टू के बीच में, ठीक है। यहां तक दिक्कत नहीं है दिक्कत, तो चलिए अब इसको हम कंटिन्यू करते हैं। देखिए इसका तो यही आया था ना, देखिए यहाँ पे एक बार थोड़ा चेक कर लीजिए, sine pi x by pi square minus x cos pi x by pi minus one से one, sine pi x by pi square minus x cos pi x by pi और वन से थ्री बाई टू, ठीक है। चलिए अब इसको कंटिन्यू, अब इसका ना हायर limit पर रखिए वैल्यू, तो यहाँ पे क्या होगा, sine one x equal to one रखेंगे तो पाई बाय क्या होगा, पाई स्क्वायर माइनस, अब देखिए एक्स इक्वल टू वन रखा तो मैंने लिखा कॉस पाई, ठीक है, और कॉस पाई अब बाय पाई, ठीक है, ये तो हुआ वन पे। अब रखते हैं जीरो माइनस वन पे, तो साइन क्या होगा, माइनस पाई, ठीक है, minus pi by pi square और माइनस वन, तो ये माइनस वन और कॉस माइनस पाई है ना बाय पाई, ये आ गया इसकी वैल्यू। फिर माइनस यहां रखिए, क्या हो जाएगा आपका, sine three by two pi by pi square minus three by two cos three pi by two by pi minus, ठीक है, साइन एक्स नहीं साइन पाई, एक्स की जगह पर वन रखा by pi square minus one रखा तो कॉस पाई बाय पाई, ये आएगा। नेक्स्ट क्या करते हैं यहां पे, अब देखिए साइन पाई की वैल्यू कितनी होती है, आपको पता है ना, पाई बाय टू पर वन होता है, पाई पे ग्राफ एकदम नीचे हो जाता है, तो ये तो जीरो हो गया, तो ये हो गया जीरो, और ये होता है माइनस वन बाय पाई, ठीक है, तो ये तो आपने लिख लिया इस तरह। साइन जो है सो माइनस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा, अब पाई पर क्या होगा जीरो, तो यह पर जीरो, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे साइन माइनस थीटा क्या होता है, देखो cos minus theta cos theta, तो कॉस पाई माइनस वन, अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे, एक चीज और यहाँ रखिएगा, यहाँ पे माइनस भी था, ठीक है, हम्म, ठीक है, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो प्लस हो गया और ये minus minus one by pi ये हो सकता है, ठीक है। कैलकुलेशन में मिस्टेक हो सकता है लेकिन प्रोसेस गलत नहीं होना चाहिए। देखिए ना, कॉस माइनस थीटा तो कॉस थीटा और कॉस थी यानी कॉस पाई हो गया, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन होती है, तो माइनस माइनस प्लस और फिर माइनस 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 प्लस और फिर यहाँ पर माइनस हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर गलत था, ठीक था ये, यहाँ पे इसको लिख दीजिए जीरो और यहाँ पे माइनस, अब सही है। अब चलिए यहाँ पे करते हैं हम लोग। देखिए साइन थ्री पाई बाय टू क्या होता है, अगर हम बात करें साइन की तो यहाँ पर देखिए साइन का ग्राफ तो यहीं से जाता है ना, ये तो पाई बाय टू है, ये पाई है, थ्री पाई बाय टू ये है, नहीं तो थ्री बाई पाई बाय टू पर क्या हो रहा है, माइनस वन, तो इसको लिखूंगा minus one by pi square, और इधर देखिए minus three by two pi, यही तो होगा। और cos three pi by two पर कितना वैल्यू होता है, cos three pi by two पे माइनस वन, ये भी हो रहा है, नहीं, cos three by pi by two पे आपका कॉस का तो ग्राफ इस तरह होता है ना, तो ये तो पाई हो गया, ये पाई, ये पाई बाय टू है ना, ये क्या होता है पाई, ये होता है थ्री पाई बाय टू, तो कॉस का थ्री पाई बाय टू पे जीरो हो जाती है, तो इसको क्या कर दीजिए, जीरो कर दीजिए, है ना, इंटू जीरो, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत, तो इसको हम जो है सो जीरो कर देते हैं। फिर यहां पे माइनस साइन पाई क्या होता है, साइन पाई तो आपका जीरो होता है, नहीं तो जीरो, अब cos pi minus one minus minus plus one by pi, नहीं, यहां तक तो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहां पे क्या minus minus plus one by pi, minus minus plus one by pi, है ना, और यहां देख लीजिए इसको plus one by pi square, नहीं, ठीक है, और यहां क्या होगा, वन बाय पाई होगा, फिर माइनस कर देगा।
वन बाय पाई नहीं होगा। देखिए ना, ये माइनस वन बाय पाई और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना वन बाय पाई। तो मेरे पास जो आंसर आया ना three by pi plus one by pi square, यही हमारा आंसर होगा। इसका क्या आंसर आया मैं एक बार चेक भी कर लेता हूं। इसका आंसर जो है आपका three by pi plus one by pi square, ये आपका आंसर एकदम करेक्ट है। तो इसका आंसर आया आपका क्या, three by pi plus one by pi square, एकदम सही आंसर है। और यही आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन मैंने देखा है कि बार-बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखो स्टूडेंट, जो भी हमने बताया है बड़ा अच्छे तरीके से हमने कोशिश की आपको समझाने का, फिर भी आपको कहीं पे अगर किसी तरह की डाउट्स होती है तो मेरे पास ना मोबाइल व्हाट्सअप नंबर है eight four four eight two three nine one one four, इस पे आप मैसेज करके हमें ज़रूर बताइए, ताकि मैं इसके आपकी जो भी समस्या है फिर से एक टाइप के एक क्वेश्चन को या इसको क्लियर करने का हम जो है कोशिश करेंगे। पहला तो ये है। दूसरी बात है, देखिए मैं आपसे एक सपोर्ट मांग रहा हूं, बस जो भी कुछ भी है आपसे ही है, क्योंकि आप, आप इतना प्यार देते हैं तभी हमारा ये चैनल चल रहा है। आप बस हमारा अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को जरूर बोलिए, शेयर कर दीजिए, आप अपने और सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। और कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपके लिए स्पेशल अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो आज यहीं तक रखते हैं। जो बोर्ड्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मैंने डिस्कस किया, तो मुझे अच्छा लगा आप लोगों से मिलके। Thank you, धन्यवाद। Career platform.